जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, Study For civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप Study For civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ़ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर, स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Study For civil services में। ये क्लास है हमारी geography listing की, इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी के कॉन्टेस्ट में, ठीक है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पूरी की पूरी सीरीज है, इसमें आपको geography listing के बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती हैं जो पेपर में अक्सर करके सही मिलान करने के लिए अक्सर करके वन लाइनर फॉर्म में पेपर में पूछ लेता है, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। और अगर आप हमारे किसी भी पेड को प्रोग्राम से अगर जुड़ना चाहते हैं या फिर इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं तो इन दिए गए नंबर्स पे कॉल करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज के टॉपिक में हम देखेंगे नदियों के किनारे बसे प्रमुख शहर विश्व स्तर पर। पहला देखिए, पहला है बगदाद। बगदाद किसके किनारे बसा हुआ है? टिग्रिस नदी के किनारे बसा हुआ है, ध्यान रखना। पर्थ जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, स्वान नदी के किनारे है। असवान मिस्र में है, नील नदी के किनारे, यहाँ पर डैम भी बना हुआ है, असवान डैम। रोम इटली का शहर है, टाइबर नदी के किनारे है। पेरिस फ्रांस का शहर है, सीन नदी के किनारे है। प्राग जो कि चेकोस्लोवाकिया के किनारे है, मतलब प्राग इसका शहर है चेकोस्लोवाकिया का, ठीक है। ये बाल्टावा नदी के किनारे है, ध्यान रखना। फिर है खार्तूम जो कि सूडान में है, सूडान की राजधानी है, नील नदी के किनारे है, ध्यान रखना। फिर है काहिरा जो कि मिस्र की राजधानी है, ये भी नील के किनारे है। अंकारा ये आपका किजिल नदी के किनारे है। फिर है लिवरपूल, ये मर्सी नदी के किनारे है। फिर है बेलग्रेड यूगोस्लाविया में, ये डैन्यूब नदी के किनारे है, ठीक। वॉशिंगटन पोटोमैक रिवर के किनारे है। टोक्यो अराकाव नदी के किनारे है, ध्यान रखना। रंगून म्यांमार में इरावती नदी के किनारे पर है। न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे पर है। लिस्बन टेगुल नदी के किनारे पर है, पुर्तगाल की राजधानी है लिस्बन। डबलिन आयरलैंड का शहर लीफे नदी के किनारे पर है। चटगांव बांग्लादेश का बहुत ही फेमस शहर मेयानी नदी के किनारे पर है। जर्मनी का हैमबर्ग एल्बे नदी के किनारे है। इराक का शहर बसरा दजला और फरात नदियों के किनारे है। बर्लिन स्प्री नदी के किनारे है। वारसा विश्चुला नदी के किनारे है साथियों, ध्यान रखना। और सेंट लुइस अमेरिका मिसिसिपी नदी के किनारे पर है।
लंदन की बात करेंगे, इंग्लैंड की राजधानी ये टेम्स नदी किनारे पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखो, आगे है मास्को। मास्को रूस की राजधानी मस्कोवा नदी के किनारे पर है, ठीक है। आपने एक मिसाइल का नाम सुना होगा ब्रह्मोस। तो ब्रह्मोस का नाम जो है इन्हीं दो नदियों के नाम पर रखा गया है। पहली नदी है रूस की मस्कोवा और भारत की नदी है ब्रह्मपुत्र। तो ब्रह्मपुत्र और मस्कोवा नदी को मिलाकर के ही नाम बनाया गया है ब्रह्मोस, ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे। वॉन जो जर्मनी का शहर है राइन नदी के किनारे है। हांगकांग चीन का शहर है, यांग टीसी क्यांग जो कि एशिया की सबसे लंबी रिवर है उसके किनारे पर है। ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना की राजधानी ला प्लाटा नदी के किनारे पर है, ध्यान रखना। डुंडी स्कॉटलैंड का शहर है, टे नदी के किनारे पर है। जर्मनी का कोलोन राइन नदी के किनारे पर है। हंगरी का बुडापेस्ट डेन्यूब नदी के किनारे पर है। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना डेन्यूब नदी के किनारे पर है। चीन की राजधानी शंघाई यांग टीसी क्यांग जो मैंने आपको जस्ट अभी बताया उसके किनारे पर है, सबसे लंबी नदी है एशिया की। कनाडा का शहर ओटावा ये सेंट लॉरेंस नदी के किनारे पर है। स्पेन का शहर मैड्रिड जो कि स्पेन की राजधानी भी है, ये मंजानारेस नदी के किनारे पर है। पाकिस्तान का शहर कराची सिंधु नदी के किनारे पर है। दिल्ली सबको पता है यमुना के किनारे पर है। शिकागो शिकागो नदी के किनारे पर है। ब्रिस्टल एवन नदी के किनारे पर है और ब्रिस्टल थोड़ा हिस्टोरिकल प्लेस है क्योंकि ब्रिस्टल में ही बनी हुई है कब्र राजा राम मोहन राय की, जिनको आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। राम मोहन राय का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये वही व्यक्ति है जिन्होंने अठारह सौ उनतीस में भारत में सती प्रथा को बंद करवा दिया था, तो उनकी समाधि यहीं पर है ब्रिस्टल में। लाहौर रावी नदी के किनारे पर है। डेजिंग विस्टुला नदी के किनारे पर है, ध्यान रखना, ठीक है। लेनिनग्राड नेवा नदी के किनारे पर है। बैंकॉक मेनाम नदी के किनारे पर है। हनोई लाल नदी के किनारे पर है, ठीक। शंघाई हुआंगपू नदी के किनारे पर है। कीव यूक्रेन, ये भी इंपॉर्टेंट हो गया है क्योंकि यूक्रेन वॉर चल रहा है, तो वहां पर पूछ सकता है कि बताइए यूक्रेन की राजधानी कीव किस नदी के किनारे पर है, तो ये नीपर नदी के किनारे पर है, ठीक है। लेकिन इसकी स्पेलिंग डी से स्टार्ट होती है, आप लोग कभी चेक करिएगा, डी से स्टार्ट होगी। रॉटरडैम राइन नदी के किनारे पर है और लास्ट है इसमें ब्राज़विले, ये जायरे कांगो नदी के किनारे पर है। यहाँ से हो सकता है पेपर में आपसे कोई क्वेश्चन सीधे सीधे पूछ ले, तो इसको एक आध बार रिवीजन कर लेना, अच्छे से नोट्स बना लीजिए, नोट कर लीजिए, इसको रिवीजन करते रहिए और पेपर में अगर यहाँ से सवाल आए तो उसको गलत मत करना। चलिए शुरू करते हैं। देखो भाई, सबसे पहली है कैस्पियन सागर, ध्यान रखना दुनिया की सबसे बड़ी झील यही है और ये एशिया और यूरोप महाद्वीप में मौजूद है। इसका क्षेत्रफल है तीन लाख इकहत्तर हज़ार। दूसरे नंबर पर आती है लेक सुपीरियर, जो कि उत्तरी अमेरिका में है, क्षेत्रफल है बयासी हज़ार एक सौ तीन। देखिए क्षेत्रफल इनका इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बस आपको इनका लोकेशन याद रखना है, ठीक है। तीसरे नंबर की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया, जो कि अफ्रीका में है, क्षेत्रफल है उनहत्तर हज़ार चार सौ चौरासी। फोर्थ नंबर पे आती है लेक ह्यूरॉन, ये भी उत्तरी अमेरिका में है, ग्रेट लेक्स का हिस्सा है, उनसठ हज़ार पाँच सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। फिर है लेक मिशिगन पाँचवें नंबर की, जिसका क्षेत्रफल है सत्तावन हज़ार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर। साथियों छठवें नंबर पे आती है लेक टंगानिका, जो कि अफ्रीका में है, क्षेत्रफल है बत्तीस हज़ार नौ सौ वर्ग किलोमीटर। फिर है लेक बैकाल, जो दुनिया की सबसे गहरी झील है, रूस में पड़ती है, एशिया में, इकतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। फिर है ग्रेट बियर, कनाडा में, उत्तरी अमेरिका में, इकतीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। फिर है लेक न्यासा, मलावी, अफ्रीका में, इसका क्षेत्रफल है अट्ठाईस हज़ार सात सौ उनचास। और दसवें नंबर पे आती है ग्रेट स्लेव, जो कि उत्तरी अमेरिका में है, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अड़सठ किलोमीटर इसका वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। ग्यारहवें नंबर पे आता है अरल सागर, जो कि एशिया में है, कजाकिस्तान में, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। बारहवें नंबर पे आती है लेक इरी, जो कि ग्रेट लेक्स का हिस्सा है और क्षेत्रफल है पच्चीस हज़ार छः सौ सत्तर। तेरहवें नंबर पे आती है लेक विनीपेग, उत्तरी अमेरिका में, चौबीस हज़ार तीन सौ सतासी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। फिर आती है लेक ऑन्टारियो, ये भी ग्रेट लेक्स का हिस्सा है, अमेरिका और कनाडा की सीमा पर अठारह हज़ार नौ सौ साठ वर्ग किलोमीटर की है। पंद्रहवें नंबर पे आती है लेक लडोगा, रूस यूरोप में है और यूरोप की सबसे बड़ी झील है, ध्यान रखना, सत्रह हज़ार सात सौ तीन वर्ग किलोमीटर में ये जो है झील फैली हुई है। फिर आती है बालकेश, एशिया में, सत्रह हज़ार दो सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर की है। सत्रहवें नंबर पे आती है लेक चाड, जो कि अफ्रीका में है, सोलह हज़ार तीन सौ वर्ग किलोमीटर की है। अठारह अठारहवें नंबर पे है मार्क आइबे, जो कि दक्षिण अमेरिका में है और तेरह हज़ार पाँच सौ बारह किलोमीटर वर्ग किलोमीटर की है। फिर है लेक वनगा, रूस यूरोप में, नौ हज़ार सात सौ वर्ग किलोमीटर की है। और लास्ट में है लेक आयर, ऑस्ट्रेलिया में, आठ हज़ार नौ सौ वर्ग किलोमीटर की है। अब आप लोगों से एक सवाल पूछूंगा मैं, आप लोग मुझे बताइए कि अंटार्कटिका की सबसे बड़ी झील, ठीक है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ अंटार्कटिका की सबसे बड़ी झील कौन सी है। ठीक है, चलिए हमारा वीडियो साथियों। और अगर आप देखिए तैयारी कर रहे हैं पीसीएस की, बीओ की या ro aro की, या फिर पीसीएस में भी अगर आप चाहे Uttarakhand PCS, Bihar PCS, Rajasthan PCS, Uttar Pradesh PCS, इनमें से किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो Study For civil services पर पेड बैच शुरू हो चुका है। हमसे जुड़ने के लिए साथियों इन दिए गए नंबर्स पर कॉल करिए और जल्दी से अपनी एक सीट अपनी सुरक्षित करिए। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।